तो विजपी ने 2017 के चुनाव में बूथ मैनेजमेंट और छोटे दलों से गटवंदन के साथ टिकट वटवारे में जातिय समीकरणों का भी ख्या लखा था इसका उसे फायदा भी हुआ था विजपी ने अतिहासिक जीत हासिल की थी और इसे सबक लेकर समाजवादी पार्टी ने इस बार बड़े दलों को छोड़ कर छोटे छोटे दलों को साथ चुनाव लड़ने का फैसला किया है तो उसका सुहेल दे भारतिय समाज पार्टी, राष्टिय लोक दल, महान दल, जनवादी पार्टी और अपना दल से गठवंदन हो चुका है माना जा रहा है कि आमादी पार्टी से समझवादी पार्टी की बाचीर जारी है सपाप्रमो का खिलेश यादव ने बताया कि 2014, 2017 और 2019 की परिस्थितियां अलग थी और 2022 के हालात अलग है उन्होंने दावा किया कि इस बार परदिश की जनता बी जेपी का सफाया कर देगी यादव और मुसल्मानों को समझवादी पार्टी का सबसे मजबूत बोट बैंक माना जाता है लेकिन 2017 से AIMIM समझवादी पार्टी के मुसल्मान बोट बैंक में सिंद लगाने की कोशिश कर रही है पिछला चुनाव उसने 30 से अधिक सीटों पर लड़ा था इस बार उसने 100 सीटों पर चुनाव लड़ने की गोश्णा किया है इस बज़े से समझवादी पार्टी को बीजेपी से निपटने के साथ AIMIM से भी निपटने की रणनीती बनानी पड़ रही है वैसी कि उत्तर प्रदेश में एंट्री के बाद भी समाजवादी पार्टी मुसल्मान बोटों को लेकर अश्रोस्त नजरा रही है तो इस बारे में कहा जा रहा है कि हर राजनीतिक दल चुनाव लड़ना चाहता है लेकिन इस बार उत्तर प्रदेश में सिर्फ अखिलेश यादब का ही जादू चलेगा ये उनकी पार्टी की तरफ से कहा गया है आगे बढ़ते और बात करते हैं कुरोना की कुरोना वाइरस के नए वेरियंट ओमिक्रोन के मिलने के बाद से ही पूरे देश में कुरोना की तीसरी लहर का खत्रा काम है उत्तर प्रदेश में भी कुरोना ने चिंता बढ़ा दी है हराकि राहत की बात यह है कि अभी तक यूपी में ओमिक्रोन के मामले नहीं मिले हैं यूपी में कोरोना वाइरस के दूसरी लहर के दौरान कोरोना के डिल्टा वैरेंट ने जंग कर तबाही मचाई थी अब फिर से ओमिक्रोन के खत्रे के बीच डेल्टा बेरेंट के मामले उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में बढ़ने लगे हैं पिछले 10 से 12 दिनों में ही लखनव में 22 लोग कुरोना पॉजिटिव निकले हैं इन सभी पॉजिटिव लोगों की जीनोम सेक्वेंसिंग कराई गई है रहत भरी बात यह है कि अभी तक किसी की भी रिपोर्ट ओमिक्रोन पॉजिटिव नहीं निकली है और सभी डेल्टा बारियेंट से ही पॉजिटिव है अब कोरोना की तीसरी लहर के खत्र के बीच राजधानी लखनव में बढ़ रहे मामले चिंता का विश्य बने हुए हैं कोरोना की तीसरी लहर के खत्र के बीच कल लखनव के पॉलिस कमिशनर डीके ठाकुर की भी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी हाला कि उसमें कोरोना को लेकर कोई भी लक्षन नहीं है हाला कि पोलिस आयुक्त ने बताया कि वो पूरी तरीके से स्वस्थ हैं और उनके भीतर कोरोना वाइरस के कोई लक्षन नहीं है पॉलिस कमिशनर की दोबारा भी जांच की गई है जिसमें उनकी रेपोर्ट नेगेटिव निकली रेपोर्ट नेगेटिव आने के बाद सभी ने रहात की सांस ली है जरसल पोलिस कमिशनर डीके ठाकुर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बलरामपुर रैली में भी शामिल होना था